आगरा को तो थी और सबसे बड़ी बात तो यहां पर यह कि मैं अभी जो पना रहे हैं ताजी सिगेश से लेकर सिकंद्रा तक अभी सिकंद्रा से घंटा लगता है चलेगी तो पता चलेगा कि आगरा में चल लिए और खुषी की बात है कि योगी जीने आगरा में मेट्रो का सुल करवाया यह जितना इंतजार है बस कब मेट्रो चलती है जिससे मेट्रो में सफर कर सके अपना जो टाइमिंग है उसको बचा सके मेट्रो के आने से जो अभी तो कुछ जो अभी सभीदाएं हो रही है लोगों को उसको थोड़ा समय ही लगेगा और आने के बाद में बहुत सारी स७ीदाएं होंगी जैसे कि ट्रेफिक पर बहुत बड़ा फ्रक पड़ेगा ट्रेफिक बहुत कम होगा और इदन बचेगा जिससे कि पेट्रोल अभी जो हम सो रुपे का खर्च करते हैं महां पर मेट्रों से 10 से 20-25 रुपे में हम जा पाएंगे दूसरा लोगों को जो परसानी अभी जो जिलनी पड़ती है कंवेंस की जो त्री वीलर्स की बस की उस ट्रांस्पोर्टेशन में थोड़ा सा उससे बहुत फ्रक पड़ेगा और आगरा में थोड़ा सा इससे बैपार भी बढ़ेगा लिक्सेत होगा भारगे लोग आएंगे वह आगरा को दोड़ा अच्छा खुब सूरत पाएंगे मेट्रो एक अच्छा प्रोजेक्ट है मेट्रो से शेहर में सुभधाय बढ़ जाएंगी और जो हमारे शेहर के अंदर बहुत सारा विकास होगा मेट्रो कहने से मेट्रो कहने से आम जन जीमन बहुत ज्यादा विक् मेट्रो को लेकर आप बहुत सुखते हैं कब तक इस्टार्ट होगी लॉकडाउन पूरे में काम चला है शेहर आगरा में और हम चाहते हैं जल्दी जल्दी स्टार्ट हो मेट्रो शेहर में आए और शेहर को बढ़ाए झाहते हैं